आदा वर्जे, MCN उर्दो खबरनामे में आपका इस्तखबाल है नाजरीन, मैं हूँ मसरत पटेल खबरों के सिलसले को आगे बढ़ाने से पहले आई एक नज़र आलते हैं आज की खास खबरों पर गुजिश्टा शाम से ठिटरने लगा शहर अचानक सर्दी बढ़ जाने से रास्तों पर सन्नाटा आईंदा चन्द दिनों में सर्दी कम होने का इमकान मगर हो सकती है बारिश, मौकम मौसमयात का अंदाजा आईंदा इंतिखाबत के पेशे नजर कॉंग्रेस पार्टी की सरगर्मिया हुई तेज, रेलियों और जल्सों के बाद वर्कर्स की तर्बियत के लिए एक रोजा वर्क्शाब मुनाखिद समर्टनगर इलाखे में एक बैंक मुलाजिमा के घर पर चोरी की वारदात अंजाम देने वाले चोरों को ग्रफतार करने में पॉलिस को मिली कामयाबी तेरह फेबरी तक पॉलिस कस्टेडी में रखने का फाजिल अदालत ने दिया हुकम और गोलवाडी इलाखे के एक खेट से पचास साला मजदूर की लाज बरामत पॉलिस ने किया हादे साती मौत का केस दर्ज रिस्तदारों को खतल का शुबा खबरें तफसील से मौसम में अचानक हो रही तबदिली की वज़ह से मुल्क में कडाके की सर्दी पढ़ रही है और पारा 6.5 डिगरी तक पहुँच चुका है मौकम में मौसमियाद का अंदाजा है कि आएंदा कुछ दिनों में सर्दी कम होगी गुजिश्टा मह जनवरी में पारा 60 डिगरी सेल्सियस तक पहुँच जाने के बाद मुसलसल गर्मी में इजाफा हो रहा था और ऐसा लगने लगा था जैसे मौसम गर्मा शुरू हो चुका है मगर पिछले दो दिनों से एक बार फिर पारा गिरने लगा और कडाके की सर्दी पढ़ने लगी जुम्मेरा तक पारा 15.6 डिगरी सेल्सियस था लेकिन आज सुब गिर कर 6.5 हो चुका है मौसम माहूलियाद के मताबख शहर में सर्दी की लहर यूहीं बरकरार रहने का इमकान है अलबता पारा 10 ता 12 डिगरी सेल्सियस तक रहने के आथार है मौसम माहुलियात से मौजुदा तफसिलात के मताबिख 11 ता 14 फर्वरी के दर्मियान हल्की बारिश होने का भी इमकान है उसी तरह 15 ता 18 फर्वरी के दर्मियान आसमान अबरालूत रहेगा आएंदा इंतखाबात के पेशे नजर पार्टी फर्कर्स की रहनुमाई के लिए माराष्टर पर्देस कौंग्रेस कमिटी की जानिब से एक वर्क्शाप समवात के उन्वान से आज रखा गया वर्क्शाप के आगास से पहले सागर लौंस के एहाते में कौंग्रेस कमिटी के जिलस सदर वो रुकन असम्बली अब्दुल सत्तार के हातों खौमी पर्चम लहराए गया और तिरंगे को सलामी दी गई इसी तरह बाबाए खौम महत्मा गांदी की तस्वीर पर भी फूल चड़ा कर उन्हें खिराज अखिदत पेश किया गया इसके बाद रिवायती तरिखे से दीब जला कर वर्क्शाप का आगास अमल में आया वाज़ रहे के आइंदा पारलेमानी वो असंबले इंतेखाबत के पेशे नजर पार्टी में नई जान फूगने के लिए कौंगरिस पार्टी के आला खायदीन गुजिशता कुछ महां से मतहरिक नजर आ रहे हैं और हकुमत के खिलाफ जम कर मुजाहरे किये जा रहे हैं जगा जगा रेलिया निकाली जा रही हैं हाल ही में जिलावरंगाबाद में मुक्तलिफ मकामात पर आवामी जल्से भी मुनखिद किये गए जिसमें पार्टी के आला खायदीन ने शिरकत की और मौजुदा हाला से हाजरीन को वाकिफ करवाया कॉंग्रेस पार्टी की तारिख मुल्क की आजादी में पार्टी का किर्दार और इस मुल्क के लिए कॉंग्रेस पार्टी के रहनुमाओं की खुर्बानियों से मुतालिख पार्टी वर्कर्स को वाकिफ करवानी की घर से औल इंडिया कॉंग्रेस कमिटी की जानिब से समवात के उन्वान से वर्क्शॉप रखे जा रहे हैं इसी जिमन में एक रोजा प्रोग्राम आज सागर लॉंस में रखा गया जिसमें पार्टी के जिला सदर वो एमेले अब्दुल सत्तार शहर सदर नामदेवरापवार साबख एमेले कलियान काड़े एमेलसे हरी रामदा सरूपनवार जगनात काड़े सत्संग मुंडे सरोज मसलगे पाटिल सचिन सिरसाड जकताब खैसर बाबा रामु शेलके जगनात शेलके और कविता शिंदे महमानाने खुसी की हैसे से शरिक थी इस वरक्शॉप में एमेलसी रूपनवार के अलावा ए आई सी सी की जानिब से नामजद ट्रेनर्स राजू साहू नैशाद परभाद और विनोत नायर ने पार्टी वरकर्स की रहनुमाई की इस वरक्शॉप में कॉंगर्स पार्टी के सभी सेल और सभी शोबो के सुदूर तालुखा सुदूर और दिगर उहतेदारान बड़ी तादाद में शरिक थे शुब्र जूसिनां बुलगी दयामिनी बुलग उस्मितं रुमतल शोबिनी सुआजिनी सुगतुर साशिनी सुगतावर्दा मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम अपन आपने आपके या मत्तार संगा वादे आपने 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 गाव पाकली वर दुबाला त्या लोकान परेंद पोषवाइची जवाबदरी नाफीर प्रशुशन शिविराचा सर्व जवाब दरी दरी सुटारली ये चावर मुझ के लोगों आपन बोलन ले आगे ये पूर्न पक्षा मतले सर्व कारेवरतन शिविर नाही जे ये ये चाव मतले सहबागी जाले ले डिमंत्री दे देश आपने मतलती देख सब्सक्राब सकता ही मतलता हूर्न ब्रॉक सिविर नाहीं के लिदधार चेमरी नाहीं प्रदेश कोग्रेस केमिडी ची आदेक्षे आधर में आशोग राउजी चाओवान साहिवाणी राम हरी जिन्ना केची जवापदारी दिली लिया है अगी जवापदारी तनी एशिश्पी रित्या आता महराश्टा चा प्रतिक जिल्या मदे पार पाटले आधा आपले आउरेकाबाद चिल्या मदे आले खरा बंजी आप लग्राबंजी आपको एक महीना पशूद दर्रोज अपने कारेकरमाइद लोगो इस थ़क्ले ले आगे, आता प्रान्त अदिक सासा पाला निरो पाला तरमाना महीं है ने माई देश से सल पर माजार निरो वांतर सक्डाली लेला कर तालो माजे शचरा वाट तेम अधा कोजी तरी नवी नाम वादा आनने विया में, दर रोगा और अविया है दर क्या कारगा दर्ट किया अंडोलन जैविए बाध्यागी उते लूग में पातपास देहाँ थी नहां पोनगा ने पुर्चा विजान से बेचा निवलु की ची पुर्व तैयारी मुसलिम नमायनदा कॉंसल के एक वफ्त ने घुजिश्टा रोज इलाखाई कमिशनर से मुलाखात की और एक मेमरेंडम हकुमत के नाम देते हुए मुतालिबा किया कि दाश और इस जैसे देशतगर तन्जीमों की साइट्स को ब्लॉक किया जाए वाज़ रहे कि नौजवानों में इंटरनेट से बड़ती रखवत के सबब सर परस्तों की परेशानी में इजाफा हुआ है और दाश और इस जैसी देशतगर तन्जीमों की साइट्स पर जाने के सबब गुजिशता दिनों दस नौजवान को आई एस आई से रापता के शुबे में एटियस ने ग्रफ़तार कर लिया इन वाकियत के सबब मौशरे में शदीद बेचैनी पाई जा रही है नौजवानों को इस तरह की परेशानियों से बचाने के लिए मुस्लिम दानिशवरों ने उन में बेदारी पैदा करने और उन्हें इस तरह की वेबसाइट से परेश करने की अपिल करने के लिए आईमा मसाजिस से अपिल की थी जिसके बाद गुजशता रोस शहर की तमाम मसाजिद में जумाक के खुदबे में इस सλसले में मुसलियान की रहनुमाई की गई इसके बाद मुस्लिम नमाइंदा कॉंसल के एक वफद ने इलाखाई कमिशनर से मुलाखाद की और हकुमत के नाम एक मेमोरेंडम उनके सुपूर्द करते के मुतालिबा किया कि आई एस आई एस और इस जैसी दिगर देशत दिगर तन्जीमों की साइट सरकारी तोर पर बलॉ अलावा मुस्लिम नमाइंदा कॉंसल के दिगर दिमेदारान भी शामिल थे टेक्स वसूली के लिए मुस्पल इंतजामिया ने जब्ती मुहिम शूरू की है जिसके तहट गुजिश्टा रोज शेहर की 40 प्रॉपर्टी सेल की गई और 30 लाग से जायत प्रॉपर्टी टेक् है कि शेहरियान की सहूलत के लिए मुस्पल इंतजामिया ने गुजिश्टा महा खुसूसी मुहिम के तहट प्रॉपर्टी टेक्स के बखायों पर आयत किये जाने वाले जुर्माने में 50% की छूट दी थी ये मुहिम 31 जनवरी को खत्म हो गई इसके बाद मुस्पल कमिशन 10 बिग डिफॉल्टर्स की प्रॉपर्टी जब की जाएं जिसके तहर सभी जोन आफिस में ये मुहिम सक्ती के साथ चलाई जा रही है गुजिश्टा रोज 40,35,326 रुपर्टी टेक्स के बखाय वसूल करने के लिए शेहर की 40 प्रॉपर्टी को सील लगाई गई गई और 30, 46,946 रुपर्टी टेक्स वसूल किया गया। वजीर रमेश पर्भू ने कहा कि ये दोनों इसकीमा तरक्की की जानिब एक एहम खदम है। इस मौके पर इंडस्टियल स्कील डेवलप्मेंट मिनिस्टर संभाजी पाटिल निलंगे कर रियासती वजीर रंजीत पाटिल महाराष्टर वोमेंस कमिशन की सदर विजय डिस्टिक रूरल डेवलप्मेंट एड्मिस्टेशन के प्रोजेक्ट डिरेक्टर अशोक सिरसे, डिस्टिक प्लानिंग आफिसर विजय पवार और स्किल डेवलप्मेंट आफिसर सूरिय वन्शी मौजूद थे। जिसके पास एक साल पुराना लाइट वेकल ड्राइविंग लाइसन्स मौजूद है। ये इतला मुतालिख महकूमें से मौसूल हुई है। महराश्टर स्टेट रोड ट्रांस्पोर्ट कार्पोरेशन एस्टि की जानिब से इंदिनों ड्रैवर्स और कंडेक्टर्स की भरती का अमल जारी है। जिसमें खवातिन के लिए 30 फीसद जगा रिजर्व रखी गई है। आज 299 खवातिन उम्मिदवारों ने दर्खास्ट पेश की। भरती के इस अमल में खवातिन को मजद सहुलते फराहम करने के मकसद से एस्टि ने आज कुछ एहम फैसले किये। ड्रैवर उम्मिदवार क जिसमें मौसुल अइतला के मताबिख ये फैसला रियासती वजीर दिवा कर राहती ने किया है। अलबता ऐसी खवातिन जिसके पास लाइट वेकल्स लाइसंस है और अगर उनका इंतिखाब किया जाता है तो फिर उन्हें स्टि की जानिब से एक साल तक हेवी वेकल्स सलान डॉक्टर नीता पाडल करने दी। टरी माला स्र्वानना आवान करा है जर स्वता हुन कोणी जाऊन डॉक्टर ना कड़े है करता सेल तती करुण घेणारी वेकल्स ला घ्योंजानारे वेकल्स हे देखिल गुना स्पातर आये तेन चावर देखिल आरोप दाखल करता अगरूने तो तरी असा नहीं कि आएचा तारिखी असासों की हिफाज़त और उनकी देखभाल के लिए A.M.C. इंतिजामिया ने बजट में खुसूसी गुंजाश रखी है जिसके तहट काला दर्वाजा और खिजर गेट के ब्यूटिफिकेशन के लिए टेंडर कॉल किये जा रहे हैं नाजरीन, हमारा शहर शहर औरंगबाद खुजिस्ता एक तारिखी शहर है यहां मौजूद ताजे दक्कन यानि बीबी का मख़वरा पंचकी दौलतबाद का खिल्या गार है ऐलूरव औ अजंता के अलावा दिगर कई तारिखी असासे मौजूद हैं जिनकी वज़ा से हमारे शहर का नाम साथ समंदर पार तक मशूर है शहर औरंगबाद फसील बंद शहर के नाम से भी जाना जाता है किसी जमाने में यहां 52 दर्वाजे और 52 खिड़कियां हुआ करती थी मगर मुतालख महकुमों की लापरवाही के सबब उन में से कई दर्वाजों और खिड़कियों का वजूद मिट चुका है और अब शहर में सिर्फ तेरा दर्वाजे बागी बचे हैं हर दोर में सरकारी अफसरान ने सिर्फ इन असासों के तहफुस के लिए जबानी जमा खर्च किये मगर अमली तोर पर उनके तहफुस के लिए फंड्स फराहम नहीं करवाए मगर मौजूदा म्यूस्पल कमिशनर डॉक्टर निपुन विनाएक ने शहर में मौजूद हेरिटेज प्रॉपर्टीस के तहफुस और देखभाल दुरुस्ती के लिए माली साल 2018-19 के बजट में खुसूसी गुनजाश रखी है जिसके तहफ महमूद दर्वाजे की मरमत के लिए टेंडर्स कॉल किया जा चुका है और टेंडर दाखिल करने के लिए आखरी चंद दिन बागी बचे है और अब म्यूस्पल इंतजामियाने खिजर गेट और काला दर्वाजा की मरमत वो देखभाल दुरुस्ती और तजिन कारी के लिए टेंडर कॉल किया है मगर गुतेदारों को वक्त पर बिलों की अदाईगी नहुने के सबब वो लोग टेंडर हासिल करने में दिल्चस्पी नहीं ले रहे हैं नाजरीन तारिख असासों का तहफूस करना हुकूमत वो इंतजामे की जिम्मेदारी है मगर शेहरियान का भी फर्ज है कि वो हमारे शेहर की तारिख शनाक्त बचाने के लिए आगे आएं खुल्दबाद शेहर में खुल्दबाद नगर परिशद और आर्टियो के इस्तिराक से रोड सेफटी महीम के परग्राम का इनेखाद किया गया और इस मौके पर तल्बा ने परबाद फेरी भी निकाली खुल्दबाद शहर में आर्टियो और नगर परिशत के इस्तिराक से रोड सेफटी प्रोग्राम मुनखिद किया गया इस प्रोग्राम में मुक्तलिफ स्कूलों के तकरीबन बारा सो तल्बा ने शिर्कत की इन तल्बा ने सुब शहर में परभाद फेरी निकाली जिसका एक्तिताम धूश मेश्वर विद्यामंदिर इस्कूल पर अमल में आया इस प्रोग्राम में खुल्दबाद नगर परिशद सद्र, नायब सद्र, तमाम कॉंसलर्स, नगर परिशद, सी-ई-ओ, खुल्दबाद पोलिस स्टेशन के इंचार्ज इंस्पेक्टर शामिल थे इस मौके पर दल्बा की रहनुमाई करते हुए उन्हें रोड सेफटी से मुतालिख पाखिफ कराया गया हरसुलता बाबा पेट्रोल पम और बाबा पेट्रोल पम ता चिकल थाना जाने वाले रास्ते के तामिरी काम की जाज़ का हुकम दिये जाने के बाद जन्हेत संगटना की जानिब से जन्जीरे हरताल खत्म की गई बादे रहे के हरसुलता बाबा पेट्रोल पम और बाबा पेट्रोल पम से चिकल थाना एरपोर्ट तक बनाई गई सड़क के तामिरी काम में नाखिज दर्जे का माटेरियल इस्तेमाल किया गया है और इस मामले में बड़े पैमाने पर बद उन्वानिया हुई है लहाजा इन रास्तों के तामिरी काम की बारिकिस से जांच करवाई जाए इस मुतालबे पर जन्हेत संगटना की जानिब से डिविजनल कमिशनर आफिस पर गुजिशता 24 जन्वरी से जन्वरी फूक हरताल शुरू की गई थी इस मौमले में नैशनल हाईवे डिपार्टमेंट मुंबई के चीफ इंजिनियर ने सुप्रिटेंडिंडिंग इंजिनियर कॉलिटी कंट्रोल औरंगबाद को इन कामों की जांच करने की तहरीरी हिदाय दी है जिस पर जन्वरी संगटना ने अपनी जन्जीरे हरताल खत्म कर दी हरताल करने वालों में महुम्मद जाकेर, शेख इमरान, योगेश थोरात, नेता भाले राओ, महुम्मद मुश्विक सेयद शबीर, मसूत खान, महुम्मद इल्यास और जावित पठान शामिल थे जन्वरी संगटना के तरफ से जो आँका उपशन 16 दिन तक चला चक्रिवा उपशन, मानिय अएक तव बापकर साब, मानिय पुनोरसन अधिकारी खारकर मेडम, उन्होंने ध्यान देखे, वो पीड़बलिटी के अधिकारी को बोला, और पूरे जन्जीर संगटना के पठा जिले के पठा अधिकारी, जाकेर, जो माहराष्टे के अधिक्ष है, पूरे जिला अधिक्ष है, उसमें यूथ कांगरेश, हम कांगरेश के माचे अधिक्ष बोलके उनको पाठी माचे, सब लोगों ने दिया, और तुमारा जन्हित संगटने का मेरे हिसाब से पच्छता है, एक तो जो कॉंटेक्टर है, उनका कालियादी में नाम दाला जाए, और जो अधिकारी है, जुनियर इंजर, जुनियर इंजर, तीनों को सस्पेंट करा जाए, जो जन्हित संगटने की मागनी है, तो उस तरफ से में को आशा के किरन लगती है, हमारे बापकर सौर्ब न सघ्णी है, उसमें क Tapiりगती है, तो मृस्टने का अभीनन करता हूँ, और आपके माध्यम से मैं बूलना जाता हूँ, जहाचा अब भरश्चार होई, सोशल वरकर परवीन आहरे की जानिब से शहर में मुफ्त तिब्वी जांच कैम्प रखा गया और मुफ्त दवाएं भी तखसीम की गई ये कैम्प रेलवे स्टेशन इलाखे में मुनाकित किया गया था इस कैम्प में 720 मरीजों ने अपनी जांच करवाई जांच करवाने वालों में जाबतिस और आँखों के अमराज में मुबतला मरीजों के साथ बच्चे भी बड़ी तादाद में शामिल थे जांच के दोरान मरीजों को मुकमल इलाज करवाने की सलाह देते हुए मरीजों में मुफ्त दवाएं भी तखसीम की गई इस मौके पर घाटी अस्पताल के डॉक्टर भारत सोनोने, डिस्टिक इंफरमिशन आफिसर मुकुन चिल्वन, सीनियर पोलिस इंस्पेक्टर पुरेम सागर चंदर मोरे मौजूद थे इस केम को काम्या बनाने में महिश, मुरकोटे, गौतम शिंदे, मनोश पगारे, सागर गाइकवड, अरविंद वारे, प्रतीक देवे, विशाल कामले, रिशिक जोशी, अरविंद वारे की काविश खाबिले तारीफ हैं इच्छावे घतारी तरना फोडिल तरकेती थाडि शुगेच्छा देट इजे बुर्विय ओध़ा तारों के शिमरे ठवलेला हैं इंटे मदे आमचे स्वकारी प्रविनानी महेश, येंच बोठा योगदान आहें आपन काईबन तो कि एक सामाजी कार्याला सुरुवात के लिले आहें तेखरच वाखन्या जोगा आहें करन मलातस्ताइच बंदूनी सांगितले प्रमाने ये सर्वो मित्र मिरून जेकाई गोलवाडी इलाखे के एक खेत में पचास साला शक्स की लाज बरामद होने पर इलाखे में संसनी पहली हुई है पोलिस ने इस मौमले में हादे साती मौत की शिकायत दर्ज की है लेकिन प्रिशदारों ने साजिश का सुबा जाहर किया है एकनाथ वानखडे नामी शखस गोलवाडी इलाखे में रंगनाथ बापुराव काले के खेत में काम करता था वो खेत में मौजूद एक कमरे में अपनी बीवी और बच्चे के साथ रहता था आज दो पहर खेत में वो बेहोश हालत में पाया गया जिसे फौरण घाटी दवा खाने में पहुँचाया गया जहां जांच के बाद डॉक्टरों ने उसे मुर्दा खरार दिया एकनाथ सोएगाउं तालुखे के बहुल खेडा का साकिन था इसके जिसम पर नीले निशान और कान पर गहरे जखम मौजुद है उसका चहरा खून से लगपद है पोलिस को शुबा है रात के वक्त वो गिर पड़ा होगा जिसके बास उसके कान और नाक से खून बह जाने के सबब उसकी मौत हुई होगी लेकिन रिश्तदारों का इल्जाम है कि एकनाथ का खतल किया गया है 17 पोलिस थाने के इंस्पेक्टर प्रेम सागर चंद्रमोरे मौमले की जांच कर रहे हैं पोलिस को पोस्ट मार्टम रिपोर्ट का इंतिजार है जबके वान खेड़े के रिश्तदार खतल की शिकायत दर्च करने का मुतालिबा कर रहे हैं दो रोस खबल समतनगर इलाखे के एक फ्लैट से पचास तोले सोने के जवरात और एक लाक रुपे नगद चोरी के मौमले में पोलिस ने दो अफराद को बुलढ़ाना से गिरफतार किया है जिन्हें 13 फेबरी तक पोलिस कस्टेडी में रखने का अदालत ने हुक्म दिया है वाज़ रहे के अजन्टा अर्बन कौपरेटिव बैंक की मुलाजमा सुनिता धर्मिंदर पुरानक समर्तनगर इलाखे की साकिन है चार फेबरी को उस वक्त जब वो मुलाजमत पर गई हुई थी नामालूम चोरों ने पचास तोले सोने के जवरात और एक लाग नक्त रखम चुराकर रहा फरार इक्तियार कर ली थी दिन दहाड चोरी की वारदात पेश आने के सबब शेहरियान में शदीद बेचैनी पाई जा रही थी ये मौमला करांती चोक पोलिस स्टेशन में दर्च किया गया था जिसके बाद क्राइम बरांच पोलिस ने बारीके से तेखेखास शुरू की और इलाखे के एक सिसी टीवी फोटेज की जांच की गई जिसमें एक टूविलर गाड़ी पर दो चोर फरार होते हुए दिखाई दिये इनकी तलाश पोलिस ने शुरू की तो पता चला के ये दोनों शातिर चोर पुलधाना के रहने वाले हैं लहाज़ा पोलिस का एक दस्ता पुलधाना पहुँचा और किरन चोहान वो कर्मा पवार इन दो अफराद को इस मौमले में गिरिफ्तार करके अदालत में पेश किया जहां फाजिल अदालत ने उन्हें 13 फेबुरी तक पोलिस कस्टेडी में रखने का हुकम दिया कांचन वाड़ी इलाखे में गश्ट कर रहे पोलिस के दस्ते को देखकर तीन अफराद अपनी कार वालुज के लाइन नगर इलाखे में छोड़कर फरार हो गए गाड़ी की तराशी लेने पर उसमें से कोईता और कटर बरामद हुए पॉलिस जराय से मिल इतला के मताविक जुमा की शब पॉलिस पीसी आर वैन में गश्ट कर रहे पॉलिस दस्ते को एमेश नंबर 02-BY-1263 नंबर की लाल रंग की कार तेज रफतारी से वालुज की सिम्त जाती दिखाई दी जिस पर पॉलिस मुलाजमिन को शुबा हुआ और उन लोगों ने उस कार का ताखुब किया जैसे ही इस कार में सवार अफराद को इस बात का एहसास हुआ के पॉलिस उनका पीछा कर रही है कार ड्रैवर ने वालुज इलाखे में एक कच्छे रास्ते पर गाड़ी मौल ली जिसके इतला वालुज पॉलिस को दी गई वालुज पॉलिस ने इस गाड़ी की तलाशी शुरू कर दी तो उन्हें लाइन अगर इलाखे में मस्कुरा कार लावार इस हलत में मिली के असल मालिक की तलाश है पोलिस इस बात की तह तक भी पहुंचने की कोशिश कर रही है कि कहीं ये कार चोरी की तो नहीं और इस पर लगाए गई नंबर प्लेट ओरिजनल है या वो भी डुप्लिकेट है खबरे खत्म करने से पहले आए एक बार फिर नदर डालते हैं आज की खास ख़बरों पर गुजिश्टा शाम से ठिटरने लगा शहर अचानक सर्दी बढ़ जाने से रास्तों पर सन्नाटा आएंदा चंद दिनों में सर्दी कम होने का इमकान मगर हो सकती है बारिश मौकम मौसमयाद का अंदाजा आएंदा इंतिखाबत के पेशे नजर कॉंग्रेस पार्टी की सरगर्मिया हुई तेज रेलियों और जल्सों के बाद वर्कर्स की तर्बियत के लिए एक रोजा वर्क्शोब मौनाखित समर्त नगर इलाखे में एक बैंक मौलाजिमा के घर पर चोरी की वारदात अंजाम देने वाले चोरों को ग्रफतार करने में पॉलिस को मिली कामयाभी 13 फेबरी तक पॉलिस कस्टेडी में रखने का फाजिल अदालत ने दिया हुक्म और गोलवाड़ी इलाखे के एक खेट से 50 साला मजदूर की लाश बरामत पॉलिस ने किया हादे साती मौत का केस दर्ज रिस्तदारों को खतल का शुबा इसी के साथ MSN और्दू खबरनामा अब यहीं खत्म होता है कल फिर होगी मुलाखात कुछ और खबरों के साथ तब तक के लिए हमें दीजी इजाज़त खुदा हाफिज